सो अगर आप central bank of india का अकाउंट होल्डर है और आप जानना चाहते हैं जो गवर्नमेंट subsidy मिलता है मेरे बैंक में enable है या नहीं, मतलब मेरे central bank of india में मेरा गवर्नमेंट subsidy जो रिसीविंग होता है वो enable है कि नहीं, तो आप कैसे check karenge online घर बैठे आप कैसे check karenge कि मेरा subsidy का जो भी है वो मेरे इस central bank of india में enable है। सो ये चीज़ तो आपको भी पता है कि subsidy जो है वो आधार लिंकिंग से काम करता है। मान लो कि आप LPG के उपभोक्ता हो, आपने कनेक्शन जब करवाया था उसमें जो आधार कार्ड दिया था वो आपका है, ठीक है, और उसी आधार कार्ड से आपने दो तीन बैंक अकाउंट खुलवा रखा है, तो आप किस अकाउंट में अपना गवर्नमेंट subsidy रिसीव करना चाहते हैं या आप कैसे online check karenge, ये चीज़ें मैं online बताऊंगा। Central bank of india में आप आधार कार्ड से चेक कर सकते हैं कि मेरी जो subsidy है वो इस अकाउंट में आ रहा है या नहीं। और साथ ही साथ गाइस मैं आपको ये भी बताऊंगा कि आप ब्रांच विजिट नहीं करना चाहते हैं, आप अपने बैंक का ब्रांच विजिट नहीं करना चाहते हैं, तो आप कैसे अपना subsidy के लिए online करेंगे। अगर आपका central bank of india में अगर enable नहीं है तो आप कैसे online घर बैठे अपना subsidy अपने अकाउंट में लेने के लिए online करेंगे। सो गाइस मेरे पास एक central bank of india का Account Number है, मैं उस Account Number के जरिए और एक रजिस्टर मोबाइल नंबर पर ओटीपी जाएगा, उस ओटीपी के जरिए मैं आपको चेक करके दिखाऊंगा कि मेरा subsidy इस अकाउंट में enable है या नहीं। उसके लिए मैं central bank of india search करता हूँ क्रोम ब्राउजर में। यहाँ पे नया वाला वेबसाइट में जाऊँगा, net central bank dot net dot in जो लिखा है उस नया वाला वेबसाइट में जाऊँगा, जिसकी यूआरएल में शुरू में I N B और लास्ट में नेट डॉट इन लिखा है और वो सेकेंड में रैंक करता है। सो गाइस इस वेबसाइट को मैं नीचे स्क्रॉल करता हूँ और नीचे मेरे को एक ऑप्शन दिख रहा है आधार इंक्वायरी, तो आधार इंक्वायरी पे क्लिक करना है। तो यहाँ पे आपको आधार रजिस्ट्रेशन इंक्वायरी वाला ऑप्शन आएगा, वहाँ पे आपको Account Number बोलेगा, कस्टमर आईडी, तो वहाँ पे कस्टमर आईडी आपका Account Number आएगा, वो डाल के आपको नीचे सबमिट करना है। जब सबमिट करेंगे तो वहाँ पे आपको ओटीपी जाएगा। तो यहाँ पे मैं अपना फटाफट ओटीपी डाल के सबमिट करता हूँ। तो यहाँ पे मेरे को तीन चार ऑप्शन आ गया है कि यूजर आईडी मतलब आपका सीआफ नंबर, यहाँ पे लिंक आधार, लिंक आधार मतलब आपका आधार नंबर यहाँ पे दिखाएगा और Account Number भी दिखाएगा। और यहाँ पे देखिए जो subsidy यहाँ पे लिखा आ रहा है वो नो आ रहा है, ठीक है, ये नो आ रहा है, मतलब यहाँ पे जिसका भी ये Account Number है वो subsidy का लाभ नहीं उठाता है।
तो मतलब
अगर वो लाभ उठाना चाहता है तो अपने ब्रांच विजिट कर सकता है। अगर मान लो LPG का subsidy का लाभ उठाना है तो ब्रांच विजिट करेगा तो वहाँ पे उसको enable कर दिया जाएगा। सो गाइस अब मैं आपको दूसरा Account Number डाल के यहाँ पे subsidy check कराऊंगा। यहाँ पे उसके लिए मैं सेम वेबसाइट पे जाता हूँ, सेम प्रक्रिया होता है। यहाँ पे बोल रहा है आधार रजिस्ट्रेशन इंक्वायरी, तो वहाँ पे मैं एक Account Number डाल रहा हूँ जिस पे subsidy enable है और subsidy आता भी है। तो मैं सेम यहाँ पे मैं Account Number डाल के सबमिट करता हूँ तो ओटीपी जाता है रजिस्टर मोबाइल नंबर पे। ओटीपी डाल के जब मैं सबमिट करूँगा तो यहाँ पे ये subsidy स्टेटस यहाँ पे दिखा रहा है गाइस। देखिए यहाँ पे आधार ऑथेंटिकेट ओटीपी वेरिफिकेशन है और यहाँ पे जो भी subsidy है वो यस यस करके लिखा रहा है। पिछले वाला मैं दे रहा था नो, मतलब कोई भी subsidy enable नहीं था central bank of india में आधार लिंकिंग से, और यहाँ पे यस दिखा रहेगा। सो गाइस अगर आप enable करवाना चाहते हैं, उसके लिए आप बैंक ब्रांच जो भी है वो विजिट नहीं करना चाहते हैं तो भी आप ऑनलाइन LPG के ऑनलाइन प्रोसीड कर सकते हैं। वो आप पेटीएम से करेंगे, क्योंकि पेटीएम ही अभी ऐसा है जिसमें अभी भी ऑप्शन दे रहा है। जो भी subsidy है वो आप अपने पेटीएम सेविंग अकाउंट में लेना चाहते हैं तो आप ऑनलाइन कर सकते हैं। उसके लिए गाइस यहाँ पे आपको पेटीएम को ओपन करना है। पेटीएम जाके आपको यहाँ पे एक ऑप्शन है subsidy का, उसमें जब क्लिक करेंगे तो वहाँ पे कुछ डेटा मांगेंगे, वो करके प्रोसीड करेंगे तो आपको इस तरीके कुछ मैसेज आएगा। मतलब आपके आधार कार्ड से जो भी subsidy का जो भी लिंक है वो इसी अकाउंट में enable हो गया है। जो भी subsidy आएगा वो इसी में आएगा, ठीक है। तो इस तरीके से आप अपना subsidy ले सकते हैं। लेकिन क्या यहाँ पे मैंने central bank of india का बताया था कि अगर आपके central bank of india में अगर आपका subsidy आ रहा है तो आप कैसे चेक करेंगे। आज के लिए बस इतना ही।